हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के कुछ फीचर्स के बारे में देखेंगे। इससे पहले हम लोग माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में हम लोग प्रेजेंटेशन बनाना देखे थे। इसे अभी स्टार्ट करते हैं। फिर से स्टार्ट बटन पे गए, स्टार्ट बटन पे हम लोग जा कर के वहाँ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद यहाँ पर देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पावर पॉइंट, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे, ये ओपन हो जाएगा। इसके अलावा एक और तरीका बताए थे, इसको अभी क्लोज कर देते हैं। इसके अलावा एक और तरीका बताए थे कि शॉर्टकट की से कीबोर्ड में विंडोज़ प्लस आर प्रेस करना है, रन विंडो आएगा। इसमें आपको लिखना है पावर पॉइंट, स्पेलिंग क्या होगा, P O W E R P N T, clear. Enter button या ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने ये इसका विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद इसमें जैसे स्टार्ट बटन है, ऑफिस बटन है, और ऑफिस बटन पे क्लिक करते हैं और ये पहले से हम उस दिन हम लोग बनाए थे, इसको ओपन करते हैं। इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे रिसेंट डॉक्यूमेंट में इसका लिस्ट का नाम आ रहा है, इस पर भी क्लिक करके हम लोग इसको ओपन कर सकते हैं या फिर इसको बाहर क्लिक करते हैं, ये क्लोज हो जाएगा। हम लोग कंट्रोल बटन के साथ ओ बटन प्रेस करेंगे, कंट्रोल ओ, तो ये आपको ये सामने ओपन डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और इसमें जहाँ पर डॉक्यूमेंट में ये सेव है फर्स्ट यहाँ दिख रहा है। उसके अलावा ये लोकेशन है जहाँ पर अलग-अलग लोकेशन पे अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट या प्रेजेंटेशन फाइल कोई सेव है तो उसको हम लोग ब्राउज वहाँ से हम लोग कर सकते हैं, क्लियर। तो इसमें हम लोग का डॉक्यूमेंट था, डॉक्यूमेंट में था तो डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ दिख रहा है, तो फर्स्ट पे क्लिक किया और ओपन पे क्लिक करेंगे, ये आपका आपके सामने ओपन हो गया, जिसमें कि हम लोग यहाँ दिख रहा है कि स्लाइड टोटल चार है, जिसमें कि हम लोग फर्स्ट नंबर वाले स्लाइड पर हैं। इसमें हम लोग कुछ एडिटिंग करना देखे थे, उसी को हम लोग आगे देखते हैं। जैसे कि हम लोग इसका फॉन्ट साइज़ बदले थे, पहले वाले स्लाइड पे क्लिक करते हैं, सामने ये स्लाइड ओपन हो जाता है। उससे पहले हम एक व्यू के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें टैब में लास्ट में आता है व्यू, ठीक है। तो व्यू पे क्लिक करते हैं, व्यू में यहाँ पर चार ऑप्शन है टोटल। हम लोग स्लाइड को चार तरीके से देख सकते हैं। ये जो स्टैंडर्ड व्यू जो आपके सामने दिख रहा है, इसे हम लोग नॉर्मल व्यू बोलते हैं। उसके बगल में है ये slide sorter view. Slide sorter से क्या होता है, क्लिक करके देखते हैं। इसमें क्या है कि इस, इस स्क्रीन पर आपके प्रेजेंटेशन में जितने भी slides हैं, सभी slides छोटे रूप में मिनिएचर फॉर्म में आपको यहाँ पर डिस्प्ले होते हैं। यानी जितने भी स्लाइड हैं, सब स्लाइड को अगर एक साथ देखना चाहते हैं तो हम लोग इसको स्लाइड सॉर्टर व्यू करके देख सकते हैं, क्लियर। उसके बगल में नोट्स व्यू। नोट्स व्यू से एक स्लाइड एक बार में दिखता है, ठीक है, और आधे पेज में एक स्लाइड दिखता है और आधे पेज में उस स्लाइड्स के रिगार्डिंग अगर आप कुछ नोट्स लिखना चाहते हैं तो वो नोट्स लिख सकते हैं और जो नोट्स लिखेंगे वो भी आपको यहीं पर नोट्स व्यू में ही दिखेगा। जैसे हम क्लिक करते हैं, ये जो स्क्रॉल बार है, स्क्रॉल बार को ड्रैग करके हम लोग जाते हैं। जब इस पर क्लिक करके होल्ड करेंगे तो उसके बगल में आपको लेफ्ट साइड में यहाँ दिख भी रहा है नोट्स टू ऑफ फोर। ठीक है, ये स्लाइड का नंबर बता रहा है two of four and total four slide है और अभी आप सेकेंड नंबर स्लाइड पे हैं। क्लियर। और नीचे ड्रैग करते हैं, ये आपको हो गया three of four, four of four, four पे जाना है, उस पर क्लिक करेंगे, ये आपको दिख रहा है। ठीक है, दूसरे वाले स्लाइड पे जाना है, तीसरे पे जाना है, इसमें आपको कुछ जो भी नोट्स ऐड करना है वो काम इसमें होता है। स्लाइड को जो भी आपको एडिटिंग करना है वो आपको नॉर्मल व्यू में ही होगा। ठीक है, और लास्ट हो जाता है स्लाइड शो। ठीक है, स्लाइड शो क्या होता है कि जितने भी slides हैं सभी slides को प्रॉपर सीक्वेंस में one by one full screen पर शो होता है। ठीक है, अभी करके देखते हैं। जैसे स्लाइड शो है, इस पर क्लिक करते हैं, इसका एक शॉर्टकट की होता है एफ फाइव। कीबोर्ड में F five, F, F one से लेकर के एफ ट्वेल्व तक फंक्शन कीज होते हैं, उसमें एफ फाइव एक बटन होता है, उस बटन पे हम लोग क्लिक करते हैं। ठीक है, या फिर इंटर बटन, सॉरी, यहाँ पर जो स्लाइड शो का ऑप्शन है इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये आपको ओपन हो गया। ये पहला स्लाइड था। दूसरा स्लाइड देखना है, इंटर बटन या माउस का जो क्लिक बटन होता है उस पर क्लिक, माउस को क्लिक करेंगे या फिर आप इंटर बटन को प्रेस करके हम आगे बढ़ सकते हैं किसी भी की को। ये दूसरा वाला स्लाइड है, फिर हम लोग इंटर प्रेस करते हैं, ये तीसरा स्लाइड है, ये चौथा स्लाइड है। अब इसके बाद तो कोई स्लाइड है नहीं, तो अब इंटर करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे लिख रहा है end of slide show, click to exit. कोई भी की प्रेस करेंगे तो हम क्या होगा, ये जो स्लाइड शो व्यू आपके सामने दिख रहा है इससे हम बाहर निकल जाएंगे। ठीक है, अब फिर से वापस हम लोग जाते हैं नॉर्मल व्यू पे, क्योंकि जो भी एडिटिंग करने का काम है वो हम लोग इसी में देख सकते हैं। तो अभी हम लोग देखें कि स्लाइड को रिप्रेजेंट करने का चार तरीका होता है, normal view, slide sorter view, notes view जिसको नोट्स पेज भी लिख कहते हैं, और चौथा होता है slide show view. Full in <clears throat> full screen presentation के लिए हम लोग स्लाइड शो व्यू का यूज करते हैं। क्लियर। अब यहाँ पे आते हैं, पहले वाले स्लाइड पे क्लिक किया, आपका स्लाइड ओपन हो गया। यहाँ पर इसको आप जैसे कि इसको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करने के लिए माउस को ड्रैग करके यूज़ करते हैं।
और सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे जाते हैं। होम टैब में गए, ये आपको फॉर्मेटिंग का ऑप्शन सब यहाँ दिख रहा है, जैसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये कलर साइज, कलर बद, भी बदल हम लोग बदल सकते हैं जिस कलर का आप रखना चाहते हैं। इसमें हम लोग कलर बदले थे पिछले वीडियो में, आप लोग देखें ध्यान में होगा, हम लोग कलर बदले थे, लेकिन क्या था कि उसको जब हम लोग क्लोज करने गए थे तो वहाँ पर जो भी चेंजेस था उस चेंजेस को सेव नहीं किए थे। इस कारण से क्या हुआ था कि जो भी कलर हम लोग चेंज किए वो सेव नहीं हो पाया था, इस कारण से यहाँ पर अभी दिख नहीं रहा है। तो अभी हम लोग जो भी चेंजेस करते हैं, हम लोग कोई भी डॉक्यूमेंट किसी भी एप्लीकेशन में आप काम कर रहे हैं, जो भी चेंजेस आप करते हैं उस चेंजेस को करने के बाद आप उसमें, आप उसको सेव करेंगे। क्लियर? जैसे इसको है, इसको हम सेलेक्ट किया, इसमें अंडरलाइन कर दे रहे हैं, ठीक है। अब चाहते हैं जो इसको लिखा हुआ है ना, इसके थोड़ा सा नीचे आ जाए, तो इसको ड्रैग करके ऊपर ले जाते हैं, ठीक है। अब ये सरस्वती शिशु मंदिर है, इसके साइज़ को बढ़ाना है, तो इसको सेलेक्ट कर लिया और फॉन्ट साइज़ है, फॉन्ट साइज़ को 44 था, अब थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, 60 कर देते हैं। उस पर क्लिक करेंगे, ये आपका सामने आ जाएगा, ठीक है। फिर दूसरे स्लाइड पे क्लिक करते हैं, ये जो टीचर्स हैं इस टीचर को हम लोग बोल्ड कर दिए, इसको अंडरलाइन कर दे रहे हैं और इसका कलर भी बदल दे रहे हैं। और ये टीचर्स नेम है, इस पर क्लिक करके इसको सेलेक्ट करते हैं और इसको भी कलर हम लोग कुछ बदल देते हैं, ठीक है, बोल्ड कर दे रहे हैं। और यहाँ पर देखिएगा ये एक ऑप्शन है जिसका नाम है टेक्स्ट शैडो। कोई भी ऑप्शन पे जब हम लोग माउस को ले जाते हैं तो वहाँ पर आपको पीछे उसका एक नेम रिप्रेजेंट होता है, अगर उसका कुछ शॉर्टकट किया तो वो भी आपको यहाँ पर दिखेगा। तो शैडो का है क्या है, तो इसको आप जैसे कि आप सेलेक्ट करते हैं, ठीक है ना, इस पर ध्यान देंगे। अभी सेलेक्ट किए हैं हम, और ये जो शैडो वाला है अभी क्या है, येलो है, येलो नहीं है अभी, हाईलाइटेड नहीं है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो वो हाईलाइट हो जाता है, जैसे कि ये दोनों अभी हाईलाइटेड है, यानी ये दोनों ऑप्शन अभी सेलेक्टेड है। फिर से हम इस पर टच करेंगे तो क्या होगा, ये वापस से अनहाईलाइटेड हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। ये ऑप्शन जो यहाँ पर अप्लाई हुआ है वो रोल बैक हो जाएगा। तो इस पर हम क्लिक करते हैं, अभी तो क्लियर नहीं दिख रहा है, अभी हम इस पर बाहर क्लिक करते हैं, ठीक है ना। ये चूँकि सेलेक्ट है तो बैकग्राउंड में दूसरा कलर दिख रहा है, इसका आंसर नहीं दिख पा रहा है, इसको बाहर पे क्लिक किए। अभी देखिएगा आवर के पीछे एक शैडो बन गया है, ठीक है ना। तो इसका ये इस फीचर्स है, इसको भी जैसे इसमें हम लोग अप्लाई करते हैं, इसको सेलेक्ट कर लिए और ये इस पर क्लिक कर दे रहे हैं, यहाँ भी दिख रहा है, ठीक, तो ये फॉर्मेटिंग हो गया। फॉर्मेटिंग में कोई भी टेक्स्ट पर हम लोग कोई साइज़ को हम लोग बदल फॉन्ट बदल सकते हैं। जैसे कि इसमें थर्ड नंबर वाली स्लाइड पे आते हैं, इसको फॉन्ट बदलना है तो फाइव पे क्लिक किया, ये फॉन्ट है, फॉन्ट पे क्लिक करते हैं और ये सब ऑप्शन है। माउस को में स्क्रॉल जो बटन होता है बीच में, उसको स्क्रॉल करके हम लोग इसको स्क्रॉल करके अलग-अलग डिज़ाइन के जो फॉन्ट्स अवेलेबल हैं उनमें से किसी पर भी आप क्लिक करके आप उस फॉन्ट को आप अपने टेक्स्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। ये हिंदी फॉन्ट है और इस नीचे आते हैं, कई सारे फॉन्ट हैं। अब जिस पे भी इस पर क्लिक कर दिए ये हो गया। अब इसमें हम बोल्ड पे करते हैं, बोल्ड हो गया। अंडरलाइन करते हैं, अंडरलाइन भी हो गया, ठीक है ना। ये शैडो ओपन करते हैं, शैडो भी दिख रहा है, क्लियर। इमेज वाले पे इमेज को बताया गया था, जैसे कि ये आपको जो बस है ये पहले जब हम लोग इंसर्ट किए थे तो बस जो है इस इमेज के पीछे था, तो उसको ऊपर करने के लिए बताया गया था। जैसे ही किसी इमेज, किसी ऑब्जेक्ट या फिर जो इमेज है उस पर हम लोग जब क्लिक करते हैं तो ये एक फॉर्मेट नाम का टैब आ जाता है। जैसे अभी नहीं दिख रहा है फॉर्मेट टैब, इस पर क्लिक करते हैं फॉर्मेट नाम का टैब आ जाता है। उस पर क्लिक करते हैं, उसके क्लिक करने के बाद इसमें ऑप्शन आता है bring to front, bring send to back. जैसे सेंड टू बैक अगर करते हैं तो क्या होगा, ये अभी इसको हम सेलेक्ट किए हैं, ये जो बस वाला इमेज है, क्लिप आर्ट है, इसको हम सेलेक्ट किए हैं, तो ये क्या है, इसको हम लोग भेज देंगे सेंड टू बैक बैक। तो जैसे ही बैक करेंगे तो बैक मतलब क्या हुआ, जो इसके आसपास जो भी इमेज है उस इमेज के पीछे चला जाएगा। तो ये इमेज है इस इमेज के पीछे हो, जैसे कि इस पर क्लिक करते हैं, देखिए आ गया। फिर से वापस लाना है ब्रिंग टू फ्रंट, ठीक है। तो ये इस तरह के कुछ ऑप्शंस है जो इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। आप अपने जो भी ऑब्जेक्ट ऐड किए हैं, ये सब अलग-अलग इफ़ेक्ट हैं जो आप अपने क्लिप आर्ट या इमेज पे अप्लाई कर सकते हैं, आप अपने डॉक्यूमेंट प्रेजेंटेशन को और इफ़ेक्टिव बनाने के लिए, ठीक है। तो इसको फिर से देखना है अगर, तो F5 button, keyboard में F5 button है, उस बटन को क्लिक करते हैं तो ये पहला स्लाइड, ये दूसरा स्लाइड, ये तीसरा स्लाइड, और ये इसके ऊपर स्क्रीन में जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ऊपर में, ये इसको इग्नोर करेंगे क्योंकि ये स्क्रीन को रिकॉर्ड करने का सॉफ्टवेयर है, इस कारण से वो वहाँ पर रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है।
अभी हम लोग इसमें View देखें और फॉर्मेटिंग करना सीखे। इसमें कुछ और फीचर है, जैसे कि यहाँ पे डिज़ाइन है। तो ये फॉर्म जो पीछे का जो बैकग्राउंड है, इस बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए अप्लाई किया जाता है, ठीक है। और उसके बगल में एक और टैब है एनिमेशन। और एनिमेशन क्या करता है, आपके जो भी slides में जो भी कंटेंट है उन कंटेंट पर एनिमेशन को ऐड करता है। तो ये एनिमेशन वाला फीचर हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है।